चलिएगा शुरू करते हैं। आपका शुरू हो रहा है, स्टार्ट हो रहा है साइंस का 25 क्वेश्चन से 50 क्वेश्चन तक। शुरू करेंगे फटाफट। तो पहला क्वेश्चन आपके सामने है कि मनुष्य में मनुष्य में कुल कितनी हड्डियां होती है। मनुष्य में बताइए कुल कितनी हड्डियां होती है, ये बताएंगे। तो जिन्होंने ऑप्शन नंबर बी दिया है 206, उन्होंने सही जवाब दिया है। फटाफट जवाब देंगे मेरे दोस्त, टाइम ना देंगे, मतलब कम टाइम में सही जवाब। नवजात शिशुओं में हड्डियों की संख्या कितनी होती है? मतलब जो है नवजात जो बच्चा होता है शिशु, उसमें कितनी हड्डियां होती हैं बताइएगा। 206 तो बड़े में होते हैं, हम लोग जैसे व्यक्ति में होते हैं तो 300 होंगे। क्या होंगे? जिन्होंने ऑप्शन नंबर सी दिया है उन्होंने सही जवाब दिया है। इसका पीडीएफ मिल जाएगा मेरे दोस्त और इसका आंसर के साथ, ठीक है। जितना भी क्वेश्चन जहां से मैं क्वेश्चन बना रहा हूँ सारा, ठीक है। मनुष्य की खोपड़ियों में कितनी अस्थियाँ होती है? ठीक है, मनुष्य की खोपड़ियों में कितनी अस्थियाँ होती है ये बताइएगा। तो बताइएगा तीसरा प्रश्न का जिन्होंने ऑप्शन नंबर ए दिया है 29, उतना उन्होंने सही जवाब दिया है, ठीक है। फटाफट जवाब देंगे, ठीक है। आगे चलेंगे। मनुष्य के शरीर में पसलियाँ जो है, पसलियों में कितनी जोड़े होते हैं? मतलब मनुष्य का जो शरीर है उसमें पसली होती है, उसमें कितने जोड़े होते हैं? आपके सामने चार ऑप्शन है, जवाब देंगे। तो जिस जिन्होंने ऑप्शन नंबर ए दिया है 12, उन्होंने सही जवाब दिया है। ओके, आगे चलेंगे। पांचवा प्रश्न बताइए, मनुष्य जो है, मनुष्य या मानव कहिए, शरीर की सबसे छोटी हड्डी कौन है? मानव शरीर की या मनुष्य की सबसे छोटी जो हड्डी होती है क्या होती है बताइएगा। मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी बताइएगा क्या होता है। तो आप जानते हैं पांचवा प्रश्न ऑप्शन नंबर सी स्टेपिस, जिन्होंने कान में होता है, है ना। चलिए आगे बताइएगा। छठा प्रश्न, मानव शरीर की सबसे लंबी हड्डी बताइएगा। सबसे लंबी हड्डी बताएंगे, आपके सामने चार ऑप्शन है, जवाब देंगे। तो सबसे लंबी हड्डी की बात करें तो ऑप्शन नंबर डी फीमर, जो कि जांघ में होता है। ओके, चलेंगे सातवां प्रश्न की ओर चलेंगे। टिबिया नामक हड्डी पाई जाती है, कहाँ पाई जाती है बताइएगा। आपके सामने चार ऑप्शन है, जवाब देंगे। टिबिया नामक हड्डी जो है कहाँ पाई जाती है? इस रफ्तार से चलिएगा तो इस रफ्तार से आपका एमसीक्यू होगा। तो बताइएगा, क्योंकि साइंस का मैंने लगभग करवा चुका हूँ तो यही बचा है। बताइए मेरे दोस्त, टिबिया नामक हड्डी जो है पाई जाती है, बताएंगे। जिन्होंने ऑप्शन नंबर बी दिया है टांग में, टांग में मतलब जांघ के नीचे वाले हिस्से को ही हम लोग कहते हैं, वहाँ पे आगे की ओर जो होता है टिबिया वही होता है, ठीक है। आगे की ओर चलेंगे, आठवां प्रश्न की ओर चलेंगे। आठवां प्रश्न है, दांतों और हड्डियों में पाए जाने वाले तत्व हैं, बताइएगा। दांतों और हड्डियों में पाए जाने वाले तत्व कौन कौन से होते हैं? तो मानते हैं कि एक कैल्शियम होता है, चलिए खत्म, ठीक है। लेकिन दूसरा क्या होता है ये बताइएगा। चलिएगा, जिन्होंने ऑप्शन नंबर सी दिया है, जिन्होंने ऑप्शन नंबर सी दिया है कैल्शियम व फास्फोरस, उन्होंने सही जवाब दिया है, याद रखिएगा। कैल्शियम व फास्फोरस जो होता है वो दांतों और हड्डियों में पाए जाने वाले तत्व होते हैं। नौवां प्रश्न का जवाब देंगे, अस्थियों एवं पसलियों को आपस में जोड़ता है। अस्थियों और पस, पसलियों, हड्डियों और जो पसली होता है उसको जोड़ता है, तो बताइएगा उसे क्या कहते हैं, जोड़ने वाले को क्या कहते हैं, उसका नाम बताइएगा। तो नौवां प्रश्न का जवाब देंगे जिन्होंने ऑप्शन नंबर बी दिया है टेंडन, टेंडन, याद रखिएगा ऑप्शन नंबर बी दिया है, उन्होंने सही जवाब दिया है। याद रखिएगा, मिलाइएगा कितने नंबर मिलते हैं आपको।
चलेगा, मनुष्य के जीवन काल में कितने दांत दो बार विकसित होते हैं? मनुष्य के जीवन काल में कितने दांत जो हैं दो बार विकसित होते हैं मेरे दोस्त? कितने बार जो है दांत को दो बार विकसित करते हैं? दसवां प्रश्न का ऑप्शन नंबर सी बीस, याद रखिएगा जिन्होंने बीस दिया है उन्होंने सही जवाब दिया है, याद रखिएगा बीस होता है। ग्यारहवां प्रश्न का जवाब देंगे, मानव शरीर में पाचन का अधिकांश भाग जो है किस अंग में संपन्न होता है? किस अंग में संपन्न होता है ये बताइएगा। ग्यारहवां प्रश्न का जवाब देंगे, किस अंग में संपन्न होता है, या जवाब देंगे ग्यारहवां प्रश्न का जिन्होंने ऑप्शन नंबर सी दिया है छोटी आंत, उन्होंने सही जवाब दिया है। चलेंगे बारहवां प्रश्न का जवाब देंगे, मनुष्य में पाचन क्रिया कहाँ आरंभ होती है? मनुष्य में जो है पाचन क्रिया कहाँ आरंभ होती है? बारहवां प्रश्न का जवाब देंगे तो जिन जिन्होंने ऑप्शन नंबर सी दिया है मुख गुहा, तो उन्होंने सही जवाब दिया है। मुख गुहा मतलब मुंह से जो हम लोग करते हैं खाते हैं सबसे पहले वही है पाचन क्रिया का। मानव की पाचन नली लगभग कितनी फीट लंबी होती है? वीवीआई प्रश्न है, नोट कर लीजिए। तो मानव की पाचन नली जो है लगभग कितनी फीट होती है ये बताइएगा। तो जिन्होंने ऑप्शन नंबर जिन्होंने ऑप्शन नंबर डी दिया है चौबीस, उन्होंने सही दिया है। दो बजे प्रैक्टिस सेट science का स्पेशली चल रहा है मेरे दोस्त, आ जाइए और फटाफट सेट प्रैक्टिस करिए। फोर्टीन, मुख में जो मंड होता है स्टार्च कहते हैं का सर, शर्करा जो है में पाचन किसके द्वारा होता है? मतलब मंड जो है मुख के स्टार्च का शर्करा में पाचन किसके द्वारा होता है ये बताइएगा, किसके कारण होता है ये बताएंगे। फोर्टीन का आंसर का जवाब देंगे। तो जिन्होंने टाइलिन लिखा है ऑप्शन नंबर बी दिया है उन्होंने सही दिया है, याद रखेंगे। बताइएगा आगे की ओर बताएंगे। पंद्रहवां प्रश्न, दूध प्रोटीन जो है दूध प्रोटीन को पाचन वाला एंजाइम है, पचाने वाला है, सॉरी पचाने वाला, पाचन वाला हो रहा है, पचाने वाला एंजाइम है कौन सा है बताइएगा, फटाफट जवाब दीजिएगा। दूध जो है प्रोटीन को पचाने वाला एंजाइम है उसका नाम बताइएगा, उसे क्या कहते हैं? पंद्रहवां प्रश्न का जवाब जिन्होंने ऑप्शन नंबर सी दिया है रेनिन, रेनिन, उन्होंने सही जवाब दिया है, याद रखेंगे। सोलहवां प्रश्न का जवाब देंगे। सोलहवां प्रश्न है कि अधिकतम पोषक तत्व रक्त में कहाँ से अवशोषित किया जाता है, कहाँ से अवशोषित किया जाता है ये बताइएगा। सोलहवां प्रश्न का जवाब देंगे। जिन्होंने सोलहवां प्रश्न का जवाब दिया है उन्होंने सही जवाब दिया है ऑप्शन नंबर सी छोटी आंत। याद रखिएगा छोटी आंत सबसे ज़्यादा काम करता है, बड़ी आंत का उतना महत्व नहीं है, बड़ी आंत बस बड़ी आंत है, बड़ा का राष्ट्र बैठा रहेगा, अपना जो करना है करेगा, आराम आराम से करेगा। छोटी आंत बहुत ही एक्टिव होता है, यह ध्यान रखिएगा। चलेंगे अब चलते हैं फिजिक्स पे टेन क्वेश्चन या फाइव क्वेश्चन। सत्रहवां प्रश्न का जवाब देंगे। सत्रहवां प्रश्न है दहन, दहन की वह क्रिया, ठीक है, दहन की वह क्रिया जिसमें ऊष्मा एवं प्रकाश अल्प समय में उत्पन्न हो जाती है क्या कहलाती है बताइएगा, उसे क्या कहते हैं। आपके सामने चार प्रश्न है और बहुत ही चार ऑप्शन है और जवाब देंगे। तो जिन्होंने सत्रहवां प्रश्न का ऑप्शन नंबर ए दिया है द्रुत द्रुत दहन, उन्होंने सही जवाब दिया है। ओके, चलेंगे आगे की ओर। अठारहवां प्रश्न का जवाब देंगे, पेट्रोल से लगने वाली आग जो है, पेट्रोल से लगने वाली आग के लिए किस प्रकार का अग्निशामक जो है का प्रयोग किया जाता है, कौन सा अग्निशामक का प्रयोग करते हैं? अठारहवां प्रश्न का जवाब देंगे। तो याद रखिएगा अठारहवां प्रश्न का जवाब जिन्होंने ऑप्शन नंबर ए दिया है झाग वाला, उन्होंने सही जवाब दिया है, याद रखिएगा झाग वाला। ठीक है, आगे चलेंगे।
उन्नीसवां प्रश्न है, अग्निशमन जो है, अग्नि, अग्निशमन जो है यंत्र में जो है, अग्निशमन यंत्र में, अग्निशमन यंत्र में बोतल में रखे सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल के साथ निम्नलिखित में से किसका सांद्र विलयन रखा जाता है, मतलब किसके साथ रखा जाता है बताइएगा। बताएंगे आपके सामने चार ऑप्शन है, जवाब देंगे। उन्नीसवां प्रश्न का ऑप्शन नंबर जिन्होंने सी दिया है सोडियम बाइकार्बोनेट, उन्होंने सही जवाब दिया है, याद रखेंगे। चलेंगे बीसवां प्रश्न का जवाब देंगे। बीसवां प्रश्न है अग्निशमन, अग्निशमन में कौन सी गैस प्रयुक्त होती है? अभी जस्ट आपने सोडियम का बाइकार्बोनेट की बात किए हैं, लेकिन अग्निशमन में कौन सी गैस प्रयुक्त होती है ये जवाब दीजिएगा। बीसवां प्रश्न का जिन्होंने ऑप्शन नंबर बी दिया है सी ओ टू, उन्होंने सही जवाब दिया है। ओके, चलेंगे आगे की ओर, इक्कीसवां प्रश्न की ओर चलेंगे। निम्नलिखित में, निम्नलिखित में से कौन ईंधन तत्व नहीं है? निम्नलिखित में से कौन ईंधन तत्व नहीं है, नहीं पूछ रहा है, तो जवाब दीजिएगा। जिन्होंने ऑप्शन नंबर डी दिया है हीलियम, उन्होंने सही जवाब दिया है, नहीं है ये ईंधन तत्व। ठीक है, चलेंगे आगे की ओर। निम्न में से, निम्न में से कौन जीवाश्म ईंधन नहीं है? जीवाश्म ईंधन नहीं है, जीवाश्म ईंधन जो है नहीं है, ये बताइएगा। तो बाईसवां प्रश्न का जवाब देंगे, जिन्होंने नाइट्रोजन दिया है उन्होंने सही दिया है, ये जीवाश्म ईंधन नहीं है, कोयला से है, पेट्रोलियम, जल गैस जो है। आपका तेईसवां प्रश्न है, प्रोड्यूसर जो है, प्रोड्यूसर गैस मिश्रण है, बताएंगे प्रोड्यूसर जो है गैस मिश्रण है, क्या है गैस मिश्रण बताएंगे। तो तेईसवां प्रश्न का जवाब देंगे। तेईसवां प्रश्न का ऑप्शन नंबर जो जिन्होंने ए दिया है C O plus N two, उन्होंने सही जवाब दिया है, याद रखेंगे। चलिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलेंगे केमिस्ट्री से। चलेगा चौबीसवां प्रश्न का जवाब दिएगा, एप्सम साल्ट का रासायनिक सूत्र बताइएगा। एप्सम साल्ट का रासायनिक सूत्र बताइएगा। आपके सामने चार ऑप्शन है, जवाब देंगे। बताएंगे चौबीसवां प्रश्न का जवाब देंगे, जवाब दीजिएगा एप्सम साल्ट का रासायनिक सूत्र बताएंगे मेरे दोस्त। चौबीसवां प्रश्न का जिन्होंने ऑप्शन नंबर डी दिया है एप्सम साल्ट, उन्होंने सही जवाब दिया है M G H four into point seven S two O, यही आंसर आपका होगा। जिन्होंने ऑप्शन नंबर डी लगाया है उन्होंने सही जवाब लगाया है। ध्यान रखिएगा, जिन्होंने मेरा वीडियो देखे हैं वो ज़रूर ये आंसर करिएगा। मिल्क ऑफ मैग्नीशियम होता है, बताइएगा मिल्क ऑफ मैग्नीशियम जो है होता है क्या होता है बताइएगा। मिल्क ऑफ मैग्नीशियम, पच्चीसवां प्रश्न का ऑप्शन का जवाब दीजिएगा मेरे दोस्त। तो जिन्होंने मैग्नीशियम हाइड्रो जो है ऑक्साइड जवाब दिए हैं उन्होंने सही जवाब दिए हैं, याद रखिएगा। जिन्होंने option number D milk of magnesium होता है वो क्या होता है, तो मैग्नीशियम हाइड्रा ऑक्साइड होता है, याद रखेंगे। आगे चलेंगे छब्बीसवां प्रश्न की ओर चलेंगे। छब्बीसवां प्रश्न बताइएगा, निम्नलिखित में से किसका उपयोग पेट की अम्लता को हटाने के लिए किया जाता है? पेट की अम्लता को हटाने के लिए किया जाता है, बताइएगा कौन सा ऐसा है जो कि हमारे पेट की जो अम्लता होती है उसे हटाने के लिए उपयोग करते हैं, प्रयोग करते हैं, जो बोलिएगा। छब्बीसवां प्रश्न का जवाब देंगे तो जिन्होंने ऑप्शन नंबर बी दिया है मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड, उन्होंने सही जवाब दिया है। ठीक है, आगे की ओर चलेंगे। सत्ताईसवां प्रश्न, सत्ताईसवां प्रश्न चलिएगा, सत्ताईसवां प्रश्न की ओर चलेंगे। एल्युमिनियम जो है, एल्युमिनियम धातु का निष्कर्षण मुख्यतः किस अयस्क से किया जाता है, बताइएगा किस अयस्क से किया जाता है। सत्ताईसवां प्रश्न का जवाब देंगे। जिन्होंने ऑप्शन नंबर ए दिया है बॉक्साइट, उन्होंने सही जवाब दिया है, याद रखिएगा।
चलेगा, अट्ठाईसवां प्रश्न का जवाब देंगे, घूर्णन करती एक गोल मेज पर अचानक एक लड़का आकर बैठ जाता है, ठीक है, मेज जो है मेज के कोणीय वेग पर क्या प्रभाव पड़ेगा? ठीक है, कोई अगर मान लीजिए कुछ घूम रहा है अचानक बैठ जाएगा तो वेग का प्रभाव क्या हो सकता है, बताइएगा, बताइएगा। अट्ठाईसवां प्रश्न का जवाब देंगे तो याद रखिए कम हो जाता है, भार पड़ने से कम हो जाता है। चलेंगे आगे की ओर, उनतीसवां प्रश्न का जवाब देंगे, यदि किसी वस्तु का वेग दो गुना कर दिया जाए तो क्या होगा, बताइएगा। यदि किसी वस्तु का वेग जो है दो गुना कर दिया जाए तो उसका वेग क्या होगा, बताइएगा। 29 का आंसर का जवाब देंगे, जिन्होंने आंसर का जवाब ऑप्शन नंबर सी दिए हैं उन्होंने सही दिए हैं, गति ऊर्जा चार गुना हो जाती है, गति ऊर्जा जो है चार गुना हो जाती है, याद रखिएगा। तीसवां प्रश्न का जवाब देंगे, किसी पिंड के द्रव्यमान तथा भार में अंतर होता है क्योंकि, बताइएगा। किसी पिंड के द्रव्यमान और भार में अंतर होता है क्योंकि, बताइएगा। आपके सामने चार ऑप्शन है, जवाब देंगे, आपके सामने चार ऑप्शन है, बताइएगा। तीसवां प्रश्न का जवाब देंगे, जिन्होंने ऑप्शन नंबर बी दिया है, द्रव्यमान स्थिर रहता है जबकि प-, भार जो है परिवर्तित हो जाता है, याद रखिएगा। चलिए आज के लिए इतना ही रखते हैं। इकतीसवां प्रश्न आपके लिए, ठीक है, इसको पीडीएफ के माध्यम से भी दे दिया जाएगा। किसी भी स्थिर या गतिशील वस्तु की स्थिति और दिशा में तब तक कोई परिवर्तन नहीं होता जब तक उस पर कोई बाह्य बल क्रिया, बाह्य बल सक्रिय ना हो सका। क्या है बताइएगा, ना हो सके यह बताइएगा। तो यह क्या है बताइएगा, प्रथम तृतीय तृतीय न्यूटन का है, यह आप जवाब देंगे। आपके लिए यह प्रश्न है, कमेंट करेंगे क्योंकि मैंने ये करवा चुका हूँ, यांत्रिक ऊर्जा से है। और चलिए इसका आंसर आपको पीडीएफ के माध्यम से होगा, आपको मिल जाएगा। जितना क्वेश्चन है सबका आंसर के साथ क्वेश्चन आपको मिला लीजिएगा, ठीक है। तो चलिए, जय हिंद, जय भारत।